दोस्तों, आज की जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं, अगर ये वीडियो आपने पूरी देख ली तो आपके लाखों रुपए बच सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सुपरमार्केट के, सुपरमार्ट की, जिस चीज़ की आप फ्रेंचाइजी लेते हो। अगर आपको बड़ा kirana store खोलना है, सुपरमार्ट बनाना है, ग्रोसरी स्टोर करना है, तो आप किसी न किसी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेते हो। आज बात कर रहा हूँ मैं उन फ्रेंचाइजियों के स्कैम के बारे में आप लोगों को बताने आया हूँ। दोस्तों, किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी हो, चाहे कितनी भी कंपनियां हों, आज मैं सबको एक्सपोज करने वाला हूं क्या कुछ सही है और क्या कुछ गलत है। पूरी डिटेल में आप वीडियो बनाने वाला हूं, तो वीडियो पूरा देखना है। वीडियो को देखने के बाद ही आपको डिसाइड करना है कि आपको सुपरमार्केट की फ्रेंचाइजी लेनी है या किस तरीके से अपना सुपरमार्ट ओपन करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट रवि रविंदर, मेरे YouTube channel Ravi Kirana business में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग मेरी वीडियो को माध्यम से मुझे देख रहे हो कि आप लोगों को सभी को पता है कि मैं एक अपना सुपरमार्ट और एक अपना छोटा स्टोर चला रहा हूं। तो इसी के आधार पे मुझे बहुत नॉलेज हो चुकी है इस स्टोर से रिलेटेड, क्योंकि काफ़ी सालों से मैं ये स्टोर रन कर रहा हूं। अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की, जो मुद्दा ये है कि सुपरमार्केट की जो फ्रेंचाइजी मार्केट में आज के टाइम पे चली हुई है, क्या वो सही है या नहीं, इसके बारे में आज आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो देखिए, जितनी भी कंपनियां हैं सुपरमार्ट की जो फ्रेंचाइजी देती, देती हैं, यूट्यूब पे बहुत वीडियो मिल जाएंगी, बल्कि मेरी भी वीडियो मिल जाएंगी। आगे बताऊंगा इस बारे में मैं अपनी वीडियो के बारे में, तो वीडियो में आगे, लेकिन बहुत वीडियो मिल जाएंगे आपको। किसी को अगर सुपरमार्ट करना तो यूट्यूब पे जाके देखता है कि कौन सी कंपनी अच्छी है, इसकी फ्रेंचाइजी कम है, किसकी ज़्यादा है, किसका बेहतर फीचर हम लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं। देखिए, सुपरमार्ट हमें ओपन करना है तो हम सीधा यूट्यूब पे जाते हैं और यूट्यूब पे हम क्या देखते हैं, हमारे मन में क्या आता है कि हमें नॉलेज नहीं है। सबसे मेन क्या है कि कोई भी नया बिजनेस करने के लिए किसी के पास नॉलेज नहीं होती, नॉलेज तो है ही नहीं। 20, 25, 30, 35, 50 लाख रुपए तो है इन्वेस्ट करना है, लेकिन कहाँ करना है, सुपरमार्ट करना है, किसी कंपनी से फ्रेंचाइजी लेनी है तो क्यों लेनी है? हमारे मन में ये आता है कि अगर मैं किसी कंपनी से फ्रेंचाइजी ले लूँगा तो सारा माल कंपनी मेरे पास ला के रख देगी, सॉफ्टवेयर ला के रख देगी, वर्कर ला के रख देगी, जैसा कि आपने यूट्यूब वीडियोस में देखते हो। सेम सेम वही मैं बोल रहा हूँ। आपके मन में यही आता कि मैं सामान कहाँ से लाऊंगा। अगर फ्रेंचाइजी ले ली मैंने तो सारा माल कंपनी ला के देगी, सारा मेरा सेटअप करके देगी, पूरा सेटअप, मुझे तो आके बैठना है, वर्कर काम करेंगे। इस तरीके से आप लोगों को सपने दिखाए जाते हैं। लेकिन फिर से दोहराऊंगा मैं, बहुत बड़ा स्कैम कर रही हैं ये कंपनियां। अब मैं किसी एक कंपनी का नाम नहीं लूंगा, इसमें टोटली आज की डेट में जितनी भी सुपरमार्ट की कंपनियां सभी स्कैम कर रही हैं। बहुत बड़े लेवल पे स्कैम हो रहा है आप लोगों के साथ।
कैसे स्कैम हो रहा है वो आज मैं आप लोगों को डिटेल में बता रहा हूं। हम लोग क्या सोचते हैं कि सारा स्टोर कंपनी हमें प्रोवाइड करके देगी, खुद हमारा स्टोर रन करके देगी। किसी भी कंपनी से बात कर लेना, सबसे पहले वो आप लोगों को क्या बोलेंगे कि हम आपके जगह पे विजिट करेंगे कि वहाँ पे आपका स्टोर चलता है या नहीं। पहला स्कैम होगा क्या, वो आपके जगह पे आएंगे, लोकेशन चाहे कैसी भी हो, वो आपको ये बोलेंगे कि यहाँ पे आपका स्टोर चलेगा, क्योंकि उन लोगों को पैसा मिल रहा है। लोकेशन चाहे कैसी भी हो, आप लोगों को ये बताया जाएगा कि यहाँ पे आपका स्टोर अच्छा रन करेगा। उस चीज़ के वो 25 से 30 हज़ार रुपये तक आपसे चार्ज करेंगे। वहाँ से वो कहीं से भी, आप इंडिया में कहीं से भी हो, वो बोलेंगे इतना हमारा रेंट होता है, हम वहाँ पे जाके चेक करेंगे, तो 20-30 हज़ार रुपये आपसे चार्ज कर लेंगे वहाँ पे आने के, आपकी लोकेशन डिसाइड करने के। पहला टाइम बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार। फिर नेक्स्ट प्रोसीजर क्या होगा, पहले बता दी मैंने, चाहे आपकी लोकेशन अच्छी ना भी हो तब भी वो सेलेक्ट करके जाएंगे, क्योंकि उनको बहुत पैसा मिलने वाला है। नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट होगा वो आप लोगों से एफिडेविट लिखवाएंगे, फ्रेंचाइजी फीस लेंगे। किसी कंपनी की फ्रेंचाइजी 1.5 लाख है, पौने दो लाख है, 2.5 लाख है, यहाँ तक के 3-3 लाख रुपए फ्रेंचाइजी फीस आपसे वसूल करते हैं। फ्रेंचाइजी फीस में ये लोग क्या बोलेंगे आप लोगों को कि हम आपको डेकोरेट करके देंगे, आपकी मार्केटिंग करके देंगे, आपको सर्विस प्रोवाइड करेंगे, अच्छी सर्विस प्रोवाइड करेंगे, हमारी कंपनी का नाम आपसे जुड़ेगा। लेकिन सच ये नहीं होता। सच से हमें कोई ये नहीं बताता कि ये सच है भी या नहीं है। क्यों नहीं बताता? बोलेंगे हमारी कंपनी का बहुत बड़ा नाम है, यही बोल के भाई आप हमारी कंपनी के नाम से स्टोर चलाओगे तो आपके कस्टमर जुड़ेंगे, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। कैसे जुड़ेंगे वो कस्टमर? आपकी सिटी में जितने कस्टमर है वही तो आएंगे, या दूसरी सिटी से भी आएंगे? नहीं आएंगे। और वो भी तब आएंगे जब आपकी लोकेशन अच्छी है। तो फ्रेंचाइजी के नाम पे आपसे दो, ढाई, तीन लाख रुपए लूट लिए जाएंगे कि हम आपको अपना नाम दे रहे हैं। उसमें कोई सामान नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, सिर्फ फ्रेंचाइजी, भाई मेरे नाम से ये फ्रेंचाइजी जा रही है। दूसरा बड़ा स्कैम। तीसरी बात कर लेते हैं, जो स्टोर होगा, जितना भी एरिया होगा, उसमें इस तरीके के आपके पास रैक रखे जाएंगे। अब एक एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं कि मेरे स्टोर है 1000 स्क्वायर फीट में, और उसको एग्जाम्पल की तरह ही मान लेते हैं कि 1000 स्क्वायर फीट में भाई 3 लाख रुपए के रैक आएंगे। कंपनी क्या वहां पे 3 लाख के रैक देगी? बिल्कुल भी नहीं। वहां से आपको ठगना शुरू हो जाएगा। वहां से क्या होगा, 3 लाख रुपए के, एक एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं, मान के चलना कि 3 लाख रुपए के अगर रैक है तो कंपनी आपको कम से कम वही रैक 4.5 से 5 लाख रुपए में आपका बिल भेजेगी कि इतने लाख रुपए के आपके रैक आए हैं।
अगर किसी को मार्ट ओपन करना है तो ये रैक लोकल मार्केट से, दिल्ली से कहीं से भी पता कर लेना, मैंने वीडियो बना रखी है। अपने साइज एरिया बताना, फिर कंपेयर करना कितना लूटा है कंपनी ने आपको। ठीक, तो यहाँ पे आपको लूटेंगे। दूसरा, ये जो सामान रखा है ना, कंपनी बोलेगी हम आपको अच्छी अच्छी स्कीमें देंगे, पूरा सामान भर के देंगे। उन लोगों को कैसे पता भाई कि आपके एरिया में कौन सा सामान ज़्यादा बिकता है, कौन सा कम बिकता है। उनके पास तो बल्क में माल होगा, वो भी थोड़ा बहुत, सारा नहीं होगा, होगा तो पाँच परसेंट, बाकी माल आपकी लोकल मार्केट से उठाएंगे। यही तो स्कैम है। बाकी माल आपकी लोकल मार्केट से उठाएंगे जो कि आप खुद उठा सकते हो। किस चीज़ की फ्रेंचाइजी ले रहे हो फिर? तो कहा था मैं कि ये जो सामान भर के देंगे ना आपको, मान लीजिए आपका बिल हो गया पाँच लाख रुपए, आपसे साढ़े पाँच या छः लाख रुपए वो बिल वसूल लेंगे आपसे कि ये सामान इतने का आया। नॉलेज नहीं है भाई आपको, आपसे कितने ही पैसे ले लो। ये जो प्रोडक्ट दिख रहे हैं ना, सत्तर सत्तर परसेंट मार्जिन के हैं जितने भी रखे हैं, सत्तर सत्तर परसेंट मार्जिन है इन पे। वो क्या बोलेंगे, हमने आपको फिफ्टी परसेंट मार्जिन पे दे दिया, आप थर्टी परसेंट मार्जिन कस्टमर को दो। यहाँ इस तरीके से आप लोगों को लूटा जा रहा है। उस एरिए में क्या करेंगे ये, मान लीजिए तीन लाख का, पांच लाख का, दस लाख का आपका माल है, आपके स्टोर के हिसाब से दस बारह लाख का माल है, तो कम से कम बारह तेरह लाख रुपए आपसे यहां लूट लिए जाएंगे। सॉफ्टवेयर के नाम पे आपसे पचास से साठ हजार, सत्तर हजार रुपए तक लूट लिए जाएंगे, जबकि सॉफ्टवेयर की कुल कॉस्ट, बहुत वीडियो मिलेंगी आपको यूट्यूब पे, दस हजार रुपए में आपको बेहतरीन सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। पचास साठ सत्तर हजार रुपए तक आपसे लूट लिए जाते हैं सॉफ्टवेयर के नाम पे कि हम आपको सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कराएंगे। इतना बड़े लेवल पे स्कैम चला हुआ है। अब जो ये सामान लाके दे रहे हैं आप लोगों को, ये आपके लोकल मार्केट से लाके देंगे। आपने फ्रेंचाइजी ली किस बात के लिए है कि ये प्रोडक्ट हमें सस्ता मिले। अब लोकल मार्केट में तो आपको भी वही उसी रेट में मिलेगा, मुझे भी उसी रेट में मिलेगा। अगर आपने फ्रेंचाइजी ली है तो आपको भी सेम रेट मिलेगा, मुझे भी उसी रेट में मिलेगा। लेकिन आपको क्या बताया जाएगा कि हमारे इनसे कॉन्टैक्ट हैं, हमें आपसे सस्ता पड़ेगा, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। और मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, सभी कंपनियां एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, उलझना मत। तो लोकल मार्केट से आप लोगों को सामान प्रोवाइड कराएंगे जो कि आप भी ले सकते हो। फिर फ्रेंचाइजी किस चीज़ की, उन लोगों की बोर्डिंग किस चीज़ की लगा रखी है, बहुत चीज़ें हैं। दुकान शुरू हो जाएगी आपकी। दुकान शुरू होने के बाद क्या होगा, आपको बोला जाएगा कि आपसे हम ढाई परसेंट तीन परसेंट एक रॉयल्टी चार्ज लेंगे। क्या होता है वो, मान लीजिए महीने में आपकी दस लाख रुपए की सेल हुई तो आपसे दो परसेंट वो बोलेंगे कि हमें दो परसेंट इसका चाहिए। कैसे दोगे?
काम आप कर रहे हो, सामान के पैसे उन लोगों ने आपसे ले लिए हैं, रैक के पैसे उन लोगों ने आपसे ले लिए हैं, फ्रेंचाइजी के पैसे ले लिए हैं, फिर भी ज़िंदगी भर आपसे एक एफिडेविट साइन करा लिया जाएगा कि भाई आपसे जब तक आपका स्टोर है हम आपसे इतना परसेंट कमीशन लेते रहेंगे। और सबसे बड़ा घोटाला बताऊं इनका क्या है, आप लोगों को ये बोला जाएगा कि आपको जितना भी सामान मंगाना है हम आपको प्रोवाइड करके देंगे, जैसा कि मैंने बताया लोकल मार्केट से उठा के देंगे आपको। जैसे ही आपका सामान खत्म होगा, मैं एक चीज़ बता दूं, kirana store, super mart, supermarket franchise जितने भी स्टोर हैं या ग्रोसरी स्टोर, इनमें रोज़ सामान होता है, रोज़ सामान आता है, रोज़ नीड होती है, क्योंकि ये इतनी आइटम होती है कि कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ रोज़ सामान चाहिए। मान लीजिए एक दुकान पे पाँच लाख का माल है ना, तो उस पे बीस हज़ार रुपये का रोज़ सामान आएगा। मैं लिख के देता हूँ, गारंटी से लिख के देता हूँ, कोई भी कंपनी अगर बीस हज़ार का माल आपके स्टोर पे पहुँचाए तो आपसे बोला जाएगा कि हम कम से कम दो ढाई तीन लाख रुपए का ऑर्डर लिखवाओ, तब हम आपकी दुकान पे भेजेंगे। बहुत बड़ा स्कैम है ये भी। आपको पहले बोलेंगे जैसे ही आपका माल खत्म होगा हम भेज देंगे। भाई एक हज़ार का माल खत्म हो गया, क्या भेजोगे? नहीं भेजेंगे। दस बीस तीस पचास तक का भी नहीं भेजेंगे, इतना तो उनका ट्रांसपोर्ट चार्ज लग जाएगा। दो तीन लाख का अगर आपका माल बनता है तो भेजेंगे, दो तीन लाख का आपका माल बनेगा नहीं। एक बार उन्होंने फ्रेंचाइजी ले ली, आपकी जेब में पैसा निकाल लिया और बैठ गए आराम से। ये स्कैम चल रहा है, इससे बचना है आपको। तो मोटा मोटा मान के चलता हूं मैं कि अगर आपकी 2000 स्क्वायर फीट जगह है ना, 2000 स्क्वायर फीट में मोटा मोटा मान के चलता हूं कि 10 से 15 लाख रुपए आपसे लूट लिए जाएंगे। 10 से 15 लाख लूटने लूटने उन लोगों की पॉकेट की बात कर रहा हूं, सामान तो आपका पड़ जाएगा कम से कम 40-50 लाख रुपए में। 10 से 15 लाख रुपए उन लोगों की जेब में जाएंगे डायरेक्टली। आप लोग दोगे उसको, क्यों दोगे? मुझे तो नॉलेज ही नहीं है, मुझे तो पता ही नहीं सामान कहाँ से आना है। अरे मैं बैठा हूं, मैं बताऊंगा आप लोगों को सामान कहाँ से लाना है। ये रैक है, मेरे चैनल पे वीडियो है, वहां से रैक लो, वहां से सब कुछ कोटेशन मिल जाएगी आप लोगों को। सामान है आपके लोकल मार्केट में जाओ, होलसेलर जहां वो, वो लोग लेके जाएंगे आपको। ग्रोसरी स्टोर के जितने भी ग्रोसरी स्टोर हैं सभी होलसेलर से लेते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर से लेते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर के पास आप जाओ, वहां से माल उठाओ, सिंपल है। अब बहुत लोगों का सवाल होगा कि सर हमें डिस्ट्रीब्यूटर कहाँ मिलेगा। एक बार दुकान तो करके बैठो, दस दिन का टाइम लगेगा, सिर्फ दस दिन में आपको अपने सिटी में ये पता चल जाएगा कि मेरी सिटी में किस चीज़ का डिस्ट्रीब्यूटर कौन है। इन लोगों से बच जाओ। आज की मेरी वीडियो बनाने का मकसद यही था कि इन लोगों से बच जाओ। अभी अभी एक लेटेस्ट मैसेज है, खैर मैं वो मैसेज आपको चलो स्क्रीन पे आप लोगों को ऊपर दिखाई दे रहा है।
दिखाई दिया मैंने मैसेज। इस भाई ने क्या बोला मुझे कि सर मुझसे मार्च में पैसे लिए गए हैं और अभी तक जून आ चुका है, अभी तक फुल पेमेंट कर चुका है ये बंदा, 8-10 लाख रुपए की पेमेंट कर चुका, अभी तक मेरा स्टोर चालू नहीं करके दिया, जबकि 45 डेज का टाइम होता है। क्या बोलोगे? लोन लेके अगले बंदे ने उसको पैसे दे रखे हैं। और ये मैं क्यों बता रहा हूं आप लोगों को कि आप लोगों को बहुत क्वेश्चन भी होंगे, कमेंट भी शायद करेंगे लोग कि आपने भी तो इनको प्रमोट कर रखा। हाँ, मैंने कर रखा है इन लोगों को प्रमोट, लेकिन गलती भी इंसान से ही होती है। तब तक मुझे इन लोगों की फीडबैक नहीं मिली थी। अब जब मुझे मेल करते हैं लोग कि सर इसने मुझे लूट लिया, इसने मुझे ऐसे कर दिया, तो नेक्स्ट टाइम पे आप लोगों को मेरे इस चैनल पे इन लोगों के लिए कोई प्रमोट वीडियो नहीं मिलेगी, कोई प्रमोशन वीडियो नहीं होगी, क्योंकि मुझे जैसे जैसे फीडबैक मिल रही है हर कंपनी की, सबकी नेगेटिव फीडबैक है। तो मैं कैसे ना वीडियो बनाऊं, आज की ये वीडियो कैसे इन लोगों को एक्सपोज ना करूं, करना पड़ेगा। अब आप लोगों ने ही मुझे बताया कि इस तरीके से ये हमें स्कैम कर रहे हैं। एक भाई से पैसे ले लिए 1,80,000 रुपये, उत्तर प्रदेश का था कोई जगह मैं भूल गया। उसने मेल किया मुझे कि ऐसे ऐसे किसी कंपनी, नाम नहीं लेता मैं कंपनी का, लेकिन एक बार बता दिया, सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी नहीं लेनी, किसी भी की नहीं लेनी। तो उसका क्या हुआ, 1.5 साल हो गया, अब उसका मन बदल गया कि मुझे अब स्टोर नहीं करना, उसके पैसे वापस नहीं कर रहे थे। बहुत चीज़ें हैं, मुझे तो पता ही नहीं होगा। और मैं नेक्स्ट एक दो वीडियो जैसे ही मुझे पता चलेगा कि हाँ, एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, किसी भाई का कहीं भी स्टोर है, किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी ले रखी है, मैसेज करना मेरे पास, मेरी मेल आईडी है, चैनल में जाके देख लेना मेरी मेल आईडी, उस पर मेल करना, अपना कॉन्टैक्ट नंबर डालना, बताना मुझे कि आपका स्टोर किस कंपनी के आपने फ्रेंचाइजी ले रखी है। अगर आपके साथ भी कुछ गलत हुआ है तो मैं स्पेशल आपके पास आऊँगा, वीडियो बना के जाऊँगा, इन लोगों को एक्सपोज करना है। अगर किसी भाई के साथ भी गलत हुआ है, हुआ होगा, सबके साथ हुआ है, जिसने फ्रेंचाइजी ली है सबके साथ हुआ है, तो ज़रूर कमेंट करना कि भाई मेरे साथ भी गलत हुआ है। कमेंट नहीं बल्कि मुझे मेल करना और अपना व्हाट्सएप नंबर ज़रूर छोड़ना, तब मैं उनको एक्सपोज कर पाऊंगा, तब आने वाले कोई किसी और का नुकसान ना हो। किसी को तो बचा सकते हैं। अगर मेरी वीडियो के थ्रू किसी का लाखों रुपया बच सकता है, बहुत मेहनत का पैसा होता है, कोई लोन लेके उठाता है, कोई कर्ज ब्याज पे उठाता है, कोई कैसे एडजस्ट करता है, किसी चीज़ को बेच के एडजस्ट करता है, और यहाँ पे आप लोगों को लूट लिया जा रहा है। अगर फिर भी आप लोगों का मन है कि मुझे सुपरमार्ट करना है तो अपने से करो, अपने खुद करो, अपने आप करो।
तब आपका काम चलेगा। फ्रेंचाइजी मत लेना, बस मैं अपने एक्सपीरियंस से यही कह सकता हूं। सब लूट रहे हैं आप लोगों को, कोई नहीं बख्शेगा। किसी भी कंपनी की मत लेना। कमेंट मत करना मेरे पास के सर क्या मैं इसकी ले सकता हूं या उसकी ले सकता हूं, क्योंकि मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। सिर्फ एक बात बोल दे रहा हूं, सब के सब एक थाली के चट्टे बट्टे हैं, आपको लूट के बैठ जाएंगे। वही काम आपको करना है, वही लोग वो आपसे करवा रहे हैं, सिर्फ आपसे पैसा डबल ले रहे हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को समझ में आ गया सुपर मार्ट तो वीडियो को ज़रूर शेयर करना, ताकि सभी लोगों तक ये पहुंचे कि किस तरीके से स्कैम चल रहा है, बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है। तो इतना ही था आज की वीडियो में। नेक्स्ट फिर किसी और वीडियो के साथ आप लोगों के साथ मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार।